उत्तर प्रदेश के महोबा जनपद में खनिज विभाग और खाकी ने संयुक्त टीम बनाकर खनन माफियाओं के खिलाफ संयुक्त कार्रवाई की है। अवैध खनन परिवहन कर रहे 18 ट्रक और दो पोपलैंड मशीनों को सीज कर खनिज विभाग की टीम ने बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया है। पुलिस और खनिज विभाग की संयुक्त कार्रवाई से खनन माफियाओं के बीच खास हड़कंप मच गया है। कार्रवाई के दौरान सीज किए गए वाहनों को थाना पनवाड़ी के सुपुर्द कर मुकदमा दर्ज किया गया है। पनवाड़ी थाना क्षेत्र के नगारा घाट में काफी दिनों से खनन माफियाओं द्वारा अवैध खनन परिवहन को अंजाम दिया जा रहा था, जिसकी जानकारी मिलने पर जिला खनिज अधिकारी शैलेंद्र सिंह ने पुलिस और खनिज विभाग की टीम बनाकर संयुक्त कार्रवाई को अंजाम दिया है। देर रात की गई छापेमारी के दौरान 18 ट्रक और दो पोपलैंड मशीनों को सीज किया गया। सिर्फ इतना ही नहीं, खनन माफियाओं के खिलाफ पनवाड़ी थाने में तहरीर देकर मुकदमा दर्ज करने की कार्रवाई भी की गई है। परमिशन खत्म होने के बावजूद भी माफियाओं द्वारा लगातार खनन का उसका परिवहन किया जा रहा था, जिसकी जानकारी मिलने पर खनिज विभाग और इलाकाई पुलिस की टीम बनाकर छापेमारी की गई है। प्रशासनिक अधिकारियों ने खदान पर पहुँचने की सूचना मिलने पर ज्यादातर ट्रक ड्राइवर मौके से भाग निकले हैं। प्रशासनिक कार्रवाई के दौरान 18 वाहनों और दो पोपलैंड मशीनों को सीज कर बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया गया है।
ये संयुक्त अभियान चलाया गया है और कल रात को जिसमें माइनिंग अफसर एसडीएम और सीओ के नेतृत्व में यह अभियान चलाया गया है। अभी तक की प्राप्त जानकारी के अनुसार करीब पंद्रह के लगभग ट्रक पकड़ी गई हैं, ट्रक या डंपर पकड़े गए हैं और दो जो है पोकलेन मशीनें पकड़ी गई हैं और दो जो पट्टे हैं वो सीज किए जा रहे हैं, जैसा मुझे माइनिंग अफसर के द्वारा जानकारी मिली है। इस संबंध में थाने पर मुकदमा भी पंजीकृत करा के और अग्रिम कार्रवाई की जा रही है।